नमस्मुरार दोसों आप शबी का बहुत बहुत स्वागत है दोसों आप शबी को बता दें कि किशमत का पन्ना पलट चुका है कलशी आप शबी की जुनकाल में जीवन का नया देशा प्रारॉम होने वाले जो भी घटना या आप शबी की जुनकाल पर प्रारम होने वाले हैं दोस्तों यकीन मानिए आप शबी का जीवन पूरी तरह बदल देगा पशर्टे दोस्तों इस वीडियो में बताई जाने वाली हर बातों को आप पूरी तरह ध्यान शेशुनें तरह बातों का जान और पूरी नहीं से कौन पूरी जाने वाली हैं कोणकोल पूरी आप मिलने वाली है तो दोस्तों शवी बातें बहुत ज़्यादा ग्यान बर्दक और बहुत ज़्यादा महत्मुन आप शवी के लिए होने वाली है तो दोस्तों अंते तक देखिएगा उश्री पहले दोस्तों बगवान श्री किष्ण के सच्चे भगत इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और कमेंड बॉक्स में सच्चे मंज से जयाई श्री किष्णा जरूर लिखें भगवान श्री किष्ण का शी मश्रबाद आप शवी को प्राप्त होगा तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं कि बहुत ही महत्मून कहानी से बहुत ही महत्मून विचार से जो कि दोस्तों आप शवी को अपनी जुनकाल में याद रखने हैं दोस्तों अगर कोई कृष्ण में अपने च्छाय होने वाली प्रेम को शमर्पित करता है तो उसका जीवन शफल हो जाता है या इशा तत्य है जिसे वह वारिक परियोग दोबारा महशुस किया जा सकता है कृष्ण प्रेम से जीवन पर पढ़ने वाली प्रभाव को परत्यक्ष रूप से देखा जा सकता है हर किशी में जीवन की किशी भी इस्तिती में कृष्ण और उनकी कथाओ को सुनने के प्रती रूची होने चाहिए क्योंकि दोस्तों वही शर्वच प्रम शत्य शर्वर शक् कुछ जाय मेंगे, सोचने के शम्त आपकी बढ़ेगी और आप करके कल्यानगारी इस्क्किरिया आपको मिलने वाल है, तो दोस्तु को आप शमज सब्सक्राइब करें जाय स्माधे, तो अज़ारे बात करते हैं कि कल्षे खिशमत के पन्ने पलटने वाले ही और आप शिवी की जुनकाल में कौन-कौन शी बदलाव करने वाले ही। दिन के दूसरे पक्ष में शावधान रेने की आपको आपशकता होगी। आपको बता दें कि अचानब कोई मुश्यवत आपके शाम ने खड़ी हो शकती है। धथा वेर्थ के कारियों में भी कोई शमस्याई वहतित होगा। दोस्तों ध्यान रखें कि कभी-कभी अतियात श्वास थता एहम आपके बंते कारियों में भी रुकावत डाल सकता है। तो दोस्तों इन से जरूर शावधान रहें। इसको ब्राहत दोस्तों आपको बता दें ये श्मी आपके लिए शम्होंगे। दोस्तों मौज मस्तिक की तरफ अधिक ध्यान रहने के वुज़शे मह आइपून काम भी पीछे रह सकते हैं। दोस्तों काम शमदित बातों में आपको अभी रश नहीं आएगा। फिर भी दोस्तों जिन कामों को डेड़ लाइन आ रही है। उन काम की तरफ जो है अवश्य ध्यान देना आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों आपको बता सकती है। प्रहतों दोस्तों आपने आत्म विश्वास वाफिर दिड़ निस्चे दोरा उनका शमाधानी भी अशानी से ढूंड लेंगे। दोस्तों धार्मिक कारेकरम में जाने का अवश्वर भी आपको प्रात होगा। दोस्तों आपका शकार्दमंग दिश्टी कौन सकती है। विद्यार्तियों को भी कंपूट्शन शमंदी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने के आपशकता होगी। उसको प्राहतों यह समय आपके लिए समय होगी। दोस्तों आपको बता दें कि अपने दाइरे शिव बाहर निकलकर नई लोगों के शाथ संपर्क समय होगी। दोस्तों आपको बता दें कि यह में ग्रह गोचर बहुत थी उत्तम शमय आपके लिए लेकर आने वाले हैं। दोस्तों यह ग्रह गोचर आपके लिए बाग विशाली रहने वाले हैं। दोस्तों यह शमय मुल्यवान वश्तों की खरिदारी शम्भव हैं। तथा किशी समाजी गुस्तव में भी शम्मानित होने का अप्षर भी यह शमय आपको प्राप्त होने वाला है। इसको ब्राण दोस्तों कभी-कभी किशी वज़ाशे आपको अपने ही वायवार में लचिला फन बनाकर रखना चाहिए। नईदिकी मित्र या फिर भाई से भाई के साथ जो है छोटी शी बात का बड़ा जो कनफूजन को लेकर खड़ा कर सकता है। इसको ब्राण दोस्तों आपको बता दें कि किसी विसे में आपको योगमार दर्शन नहीं मिल पा रहा है। ये आपके लिए बैतर होंगी। इसको ब्राण दोस्तों ये जो आपके लिए समय होंगी। दिन की शुरुआत बहुती बैतरिन तरीके से होंगी। इसको ब्राण दोस्तों आपको बता दें कि आपके प्रती कुछ नया करने का जो आपके इच्छा है यसमे पूरुन होगी बाग का शुतारा परवल है दोस्तों अपने कारियों के प्रती आपका उत्सा आपको और से ही सफलता यसमे दिलाने वाले हैं इसको प्रांदी दोस्तों किसी प्रिजन से मुलाकात भी होगी जो कि आपके लिए फाइदयमं शाविद होगी इसको प्रांदी दोस्तों आपको बता दें कि फिर आपके उपर उदास निता वो फिर नकरत्मक विचार हावी हो रहा है फर कितना है कि इस बार आप दोनों बातों के बारे में उचित अधिक जोहत जागरू थें इसलिए दोस्तों यश में अपने अंदर नकार्पक बीचारों को मिटाने कारे पत्रने परेतने आप करते रहेंगे खुद के अंदर शकात्म विचारों को देखने की गुजश करें और आप अच्छो शपलता को इसमें प्रात कर पाएंगे इसको प्राइन दोस्तों यसमें बता दें आपके केरेल के लिज़ समय होंगे दोस्तों यसमें वयुवाओं को रुजगार के नए अफसरों भी अफसर भी मिलेंगे जिसे दोस्तों अधिक आत्मिश्वास उत्पन होगा यसमें साहिधारी वयुशाय समंदी निरले लेना भी आपके लिज़ लाग दाएक रहेगा दोस्तों मंटरी नेशनल कमपनी में काम करने वाली वयुशाय में कुछ नुक्षान होने की बीस्तिती बन रही है इसलिए दोस्तों अभी निवेश ना करें और शावधनी बरतें ये आपके लिज़ बहतर होंगे किसी भी वयुशाय की यात्रा को अभी इस तकीती रखना आपके लिए उचित होगा नुकरी पेशा व्यक्तियों को भी विदेश वमंदी को उपलब्धी भी येशमय हासिल हो सकती है इसका प्रांदों से येशमय आपके केरेर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि गलेमर या फिर कला शोंदर प्राशाधन आदिस से जुड़े जो भी वयक्ति है उनके वयुशाय में मन मुतावित उपलब्धी भी हासिल होंगी फरंतु करमचारियों की गदिवदियों पर कड़ी नजर अवश्य रखें येशमय यश्मय दोस्तों बिदेश्मन दी, वयुशाय में कोई सूप समस्यार भी आपको प्राब्त हो सकती है इसको ब्रहान दोस्तों आपको बता देंज है यह आपके केरियर के लिए ज violence की जो समय होंगे दोस्तों कारीच छेतर में काम का दवदबा बना रहेगा और इनके वज़े से आपके पर थोड़ा सा तनाव भी रह सकता है लेकिन दोस्तों जल्दे ही इन शमस्याओं का निवारण भी हो जाएगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े बिजनस में भी फाइदमन इस्तुदियां बन रही है नोगरी पेशा लोगों भी पदोनेती के उचित अफ्सर भी यशवे में मिलने वाले हैं इसको प्राहत दोस्तों यशवे अगर आपकी लव लाइप के लिए बात करें तो दोस्तों आपको बता दें यशवे आपके लव लाइप के लिए जह समय होंगे विवाईत समंदों में गरत्फमियों को लेकर कुछ तक्रार उत्पन हो शकती है अपने रिष्टों के प्रती जो है इमंदार रहें वेर्थ के प्रेम शुमंदों से दूरियां बना करी रगें या फिर इन्षे बच कर रहें ये आपके लिए भैतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों या शुमंए आपके लव लाइप के लिए जोसे में होंगे आपको बता दें कि पती पतनी के बीच भानों तोक शमंद मजबूत होंगे प्रेम शमंदों को पारिविरिक शुविकिरती मिलने से उमंग और खुशी भरा माहर रहेगा इसको प्रांद दोस्तों या शुमंए आपके लव लाइप के लिए जोसे में होंगे दोस्तों या शुमंए पती पतनी के शमंद तो उत्तम रहेंगे ही और आपका घर पर भी और वाईशाय पर भी उचित समान जास जोसे में बना रहेगा और इसे दोस्तों आप पस्तियों को बहतर दिशा में ले जाने में भी काम्याब रहेंगे इसको ब्राहन दोस्तों यश में आपके पारेवरिक जोन के लिए जो समय होगे आपके प्रेम जुवन के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि छोटी शी गलत फेमी भी पदी पद्रें के शंबंधों में तनाव उत्पन करेगी प्रन्तु आपसे सूजबूश से समस्या हल भी हो जाएगा और दोस्तों उन्हें कोई अच्छा उपार भी यश में देना ना भूले ये आपकी लव लाइप के लिए श्मय बहतर होंगे इसको ब्राहन दोस्तों याश में अगर आपकी स्वास यान श्यहत को लेकर बात करें तो दोस्तों किसी किसी समय मांसुक तनाव भड़ सकता है शांत रहने का प्रयाश करें तथा मेट्रेशन में भी कुछ समय आवश्यो वेतित करें ये आपके श्मय बहतर होंगे श्मय समय में ठीक होगा प्रचन दोस्तों शिर्फ अत्यधिक तनाव के कारणों से आपको अपना बचाव करना चाहिए ये आपके श्मय बैतर होंगे और उन्हें अपने स्वास को आपको बहुत अच्छी तरिके से सभाल भी पाएंगे